तो एपिसोड 52 की शुरुआत एमरे से होती है। वो बार में होता है और ये सोच ही रहा होता है कि वो डॉक्यूमेंट्स किसने चुराए होंगे। इतने में ही एमरे को Sanem का फ़ोन आता है और वो उससे बोलती है, डॉक्यूमेंट्स ढूंढ रहे हैं आप, वो डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं मिलेंगे क्योंकि वो मेरे पास है। तो एमरे कहता है, Sanem तुम कहाँ हो, मुझे बताओ, मैं अभी वहाँ पर पहुँचता हूँ। तो Sanem कहती है, कोई फ़ायदा नहीं होगा मिस्टर एमरे, मैं आपको एक चांस दे रही हूँ, आपके पास तीन घंटे हैं, तीन घंटे के अंदर जाकर आप मिस्टर जान को सारी सच्चाई खुद ही बता दीजिए, वरना मैं उन्हें बता दूंगी। तो एमरे कहता है, Sanem तुम मुझे धमकी दे रही हो, इतनी हिम्मत तुम्हारी? तो Sanem कहती है, भले ही आप जो कुछ भी समझिए, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, पर सच्चाई तो मैं बताकर ही रहूँगी। ऐसा कहकर Sanem फ़ोन रख देती है और एमरे का ये सब देखकर दिमाग फिर जाता है। फिर इतने में ही उसे आइलिन का फ़ोन आता है। वो पूछती है, क्या हुआ, क्या उन डॉक्यूमेंट्स का कुछ पता चला? तो एमरे कहता है, हाँ पता चल गया, Sanem के पास है वो डॉक्यूमेंट्स, और इतना ही नहीं, उसने मुझे सारी सच्चाई बताने के लिए तीन घंटे दिए हैं, वरना वो सब जान को बता देगी। तो आइलिन कहती है, अरे नहीं, जान को पता नहीं चलना चाहिए, वरना सब बर्बाद हो जाएगा। एमरे तुम एक काम करो, तुम जल्दी से घर आ जाओ, उसके बाद हम कुछ सॉल्यूशन ढूंढते हैं। तो एमरे कहता है, ठीक है मैं आ रहा हूँ। फिर सीन Sanem लायला और मिल्की वे पर शिफ्ट होता है, जहाँ लायला एमरे के फोटोज़ और Sanem जान के फोटोज़ मोबाइल में देख रही होती है। तो मिल्की वे कहती है, अच्छा हुआ आज तुम दोनों घर पर ही हो, हमें साथ में बात करने के लिए थोड़ा सा वक्त मिला। वैसे मुजो के साथ अच्छा ही हुआ, उसने कहा था कि उसने तुम्हें छोड़ दिया है, पर फिर भी वो तुम्हारा पीछा कर रहा है और अब उसने यही कांड कर दिया। जैसी माँ वैसा बेटा, मुझे तो मेलहात से ये सब पता चला है Sanem. तो Sanem और लायला मिल्की वे के बातों पर ध्यान ही नहीं देती है। फिर Sanem कहती है, अरे मुझे बीच पर जाना है। तो मिल्की वे कहती है, पर क्यों? अरे ऐसा क्या हो गया, तुम ठीक तो हो ना Sanem? तो Sanem बिना कुछ बोले वहां से चली जाती है। तो मिल्की वे कहती है, लायला मेलहात ने पूरी बात नहीं बताई, चलो तुम मुझे वो मुजो वाली पूरी बात बताओ। फिर सीन एमरे पर शिफ्ट होता है। वो आइलिन का दरवाज़ा खटखटाता है। तो आइलिन दरवाज़ा खोलते हुए कहती है, वेलकम हनी। तो एमरे कहता है, अरे क्या वेलकम, भाई से दुश्मनी हो गई, अब तो डैड भी मुझे हकाल देंगे और ये सब हुआ तुम्हारी वजह से। और ये क्या एक बज रहे हैं, तुम अभी तक नहाई क्यों नहीं? हाँ यहाँ तक बास आ रही है तुम्हारी। तो ये सब सुनकर आइलिन कहती है, अरे एमरे, घर पर पानी नहीं है, नल पट्टी का बिल बाकी है, पर तुम टेंशन मत लो, मेरी माँ बिल भर देगी। और हाँ एमरे, कुछ नहीं हुआ है, हम वो डॉक्यूमेंट्स वापस ले लेंगे। तो एमरे कहता है, पागल हो गई हो क्या तुम, अब तो हमें डॉक्यूमेंट्स सीधे नरक में ही मिलेंगे यमराज के पास। तो आइलिन कहती है, तुम फिक्र मत करो, अंदर आओ चलो। तो एमरे अंदर चला जाता है। फिर अंदर जाके एमरे कहता है, क्या तुम्हें पक्का यकीन है कि ये प्लान वर्क करेगा? तो आइलिन कहती है, हाँ बिल्कुल, तुम उसे फ़ोन तो करो। फिर एमरे आइलिन के कहने पर लाला को फ़ोन लगाता है और उसे मिलने बुलाता है। फिर सीन जान पर शिफ्ट होता है। वो कपड़े पहन ही रहा होता है कि इतने में ही उसे वहाँ Sanem का पहना हुआ शर्ट दिखता है, तो वो उसकी खुशबू लेकर नॉस्टैल्जिक हो जाता है। वहीं दूसरी ओर Sanem भी बीच पर जाकर नॉस्टैल्जिक हो जाती है। फिर सीन एमरे पर शिफ्ट होता है। वो लायला के मोहल्ले में उसका वेट कर रहा होता है। इतने में ही उस्मान उसे वहाँ देख लेता है और लायला भी वहाँ आ जाती है। फिर वो दोनों भी साथ में चले जाते हैं। तो ये देखकर उस्मान को बड़ी ही तकलीफ होती है। फिर Sanem घर पर आ जाती है और लायला भी। फिर Sanem नहाने चली जाती है तो लायला उसके रूम को बड़े ही सस्पेंस के साथ देखती है। फिर सीन आइलिन पर शिफ्ट होता है। वो Sanem पर एक और बॉम्ब फोड़ने के लिए डेरन को फ़ोन लगाती है और कहती है, अरे यार डेरन, क्या तुम्हें पता है जान बहुत ही नाराज़ है, वो किसी से मिल नहीं रहा है, एमरे से भी नहीं, तो क्या मैं उससे मिलने चली जाऊँ? तो डेरन कहती है, अरे नहीं, तुम इतनी रात को फेरी गॉड मदर क्यों बन रही हो? हाँ, तुम पर तो रात में चुड़ैल बनना ही सूट करता है आइलिन, मैं चली जाती हूँ। वहीं दूसरी ओर Sanem खाना खाते खाते उठ जाती है और मिल्की वे से कहती है, अरे मॉम, मुझे वो अयान से मिलने जाना है, वो जेजे को लेकर परेशान है। तो मिल्की वे कहती है, अरे इतने रात को क्यों जाना है तुम्हें? तो Sanem कहती है, मॉम ज़्यादा रात थोड़ी ना हुई है, वो तो यही बाजू में ही रहती है ना, ये लो उसका कॉल भी आ गया, मैं चलती हूँ। फिर सीन जान पर शिफ्ट होता है। डेरन उसके घर उसके लिए चाइनीज़ फूड लेकर आती है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है, जहाँ तीन घंटे बीत जाते हैं तो Sanem एमरे को अयान के घर से कॉल करती है और पूछती है, क्या आपने मिस्टर जान को बता दिया? अगर आपका जवाब नहीं है तो मैं उन्हें सच बता दूंगी। तो एमरे कहता है, मैंने उसे कुछ नहीं बताया है और तुम भी उसे कुछ मत बताओ। तो Sanem कहती है, मिस्टर एमरे मैं उन्हें धोखा नहीं दे सकती, मैं जा रही हूँ। तो एमरे कहता है, ठीक है तो फिर चली जाओ। ऐसा कहकर एमरे फ़ोन रख देता है। तो Sanem अयान से कहती है, वो नहीं बता रहे हैं। तो अयान कहती है, तो अब तुम क्या करोगी Sanem? तो Sanem कहती है, कुछ नहीं, मैं अभी मिस्टर जान के पास जा रही हूँ। ऐसा कहकर Sanem वहाँ से चली जाती है। फिर सीन जान और डैरन पर शिफ्ट होता है, जहाँ जान डैरन से कहता है, अच्छा हुआ तुम खाना लेकर आ गई, मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया था। तो डेरन कहती है, मुझे पता था मिस्टर जान, मैं अंतर्यामी हूँ। तो जान कहता है, डेरन क्या तुमने मुझसे कभी झूठ बोला है? तो डेरन कहती है, हाय मैं मर जावा, मैं क्यों आपसे झूठ बोलूँगी भला, आप तो मेरे भगवान हैं, मेरे हीरो हैं, आपसे ही तो मैंने झूठ बोलना, सॉरी सच बोलना सीखा है। तो जान कहता है, you know Darren, किसी भी रिलेशनशिप में ट्रस्ट बहुत ज़रूरी होता है। तो डेरन कहती है, हाँ मिस्टर जान। और इसी बीच वो वाइन का ग्लास गिरा कर वाइन से नहा लेती है। तो वो कपड़े बदलने चली जाती है। फिर इतने में ही Sanem जान के घर आ जाती है उसे सच्चाई बताने। तो अंदर आते आते Sanem जान के किचन में एक बुक रख देती है। फिर वो बात करने गार्डन में चले जाते हैं। तो Sanem वहाँ जान से कहती है, जान मेरा इस्तेमाल किया गया है, एक्चुअली इस फाइल को देखकर आपको सब पता चल जाएगा। तो जान फाइल देखता है और कहता है, Sanem ये खाली है, क्या मजाक है ये? तो Sanem कहती है, खाली पर ऐसा कैसे, मैंने तो खुद वो फाइल ली थी। तो जान कहता है, Sanem क्या नाटक है ये, तुम्हें लगता है कि इन सब से कुछ फ़ायदा होने वाला है, मैं तुम्हारी बातों पर यकीन करने लगूंगा। इतने में ही डेरन बाहर आ जाती है, जान की वही टी शर्ट पहनकर जो Sanem ने पहनी थी। तो डेरन को ऐसे रात में जान के घर में देखकर Sanem बहुत ही शौक हो जाती है। तो Sanem के रिएक्शन देखकर जान कहता है, वो यहाँ सिर्फ मेरे लिए खाना लेकर आई थी, उसके ड्रेस पर उसने उल्टी कर दी थी इसलिए उसने चेंज कर लिया। तो डेरन कहती है, छी वो उल्टी नहीं थी मिस्टर जान, वो तो वाइन थी। तो Sanem कहती है, अच्छा हुआ कि मिस्टर जान ने ये टी शर्ट दिया आपको पहनने के लिए। तो जान कहता है, मैंने नहीं दिया। तो डेरन कहती है, मैंने ही पहन ली। तो ये सुनकर Sanem कहती है, सॉरी इतने रात में मैंने आप लोगों को तकलीफ दी। ऐसा कहकर Sanem नाराज़ होकर वहाँ से चली जाती है और डेरन भी। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो खुद से ही बात करते हुए कहती है, देखा Sanem, उसने तुम्हारा टी शर्ट तक दे दिया उस डेरन को, वो बेवफा है, बहुत बड़ा बेवफा है। पर मेरे डॉक्यूमेंट्स किसने चुराए होंगे? लेकिन अभी डेरन और जान घर पर क्या कर रहे होंगे? कहीं वो एक दूसरे के करीब ना आ जाए। और वो तो वैसे भी मेरे पीछे तक नहीं आया। अब क्या होगा Sanem? और करो चिड़िया और कबूतरों से प्यार। अल्बाट्रोस चाहिए था ना तुम्हें, मिल गया तुम्हें तुम्हारा अल्बाट्रोस, करती बैठो अब उसका पीछा। अब अल्बाट्रोस से प्यार करोगी तो वो तो यहाँ वहाँ उड़ेगा ही ना। ऐसा कहकर Sanem जेजे को बुला लेती है और उसे जान के घर जाने के लिए कहती है ताकि वो डेरन और जान को अलग कर सके। फिर सीन लायला पर शिफ्ट होता है। उसके हाथों में एमरे और आइलिन के पार्टनरशिप वाले डॉक्यूमेंट्स होते हैं। फिर सीन फ्लैशबैक में शिफ्ट होता है जहां होटल में एमरे लायला से कहता है, प्लीज़ मुझे वो डॉक्यूमेंट्स ला दो, मैं आइलिन से अलग हो रहा हूँ।
मैं अपने भाई से माफ़ी मांगना चाहता हूँ, प्लीज़ मुझे तुम्हारी बहुत ही ज़रूरत है लायला, मुझे तुमसे उम्मीद है, प्लीज़ मेरा करियर बचा लो। फिर सीन Sanem और जेजे पर शिफ्ट होता है, जहाँ जेजे जान के घर जाने के लिए मना कर देता है, पर फिर भी Sanem उसे जान के डोर के बाहर लाकर खड़ा कर देती है और कहती है, डोरबेल बजाओ जेजे। तो जेजे कहता है, मैं नहीं बजाऊंगा Sanem. तो Sanem कहती है, बजाओ जेजे। तो जेजे कहता है, नहीं। फिर वो दोनों भी फाइट करने लगते हैं। इतने में ही Sanem बेल बजा देती है और भाग ही रही होती है कि जेजे उसे पकड़ लेता है। फिर जान जैसे ही डोर खोलता है उसे वहाँ डोर पर Sanem दिखती है और जेजे छिप जाता है। तो जान कहता है, क्या? तो Sanem कहती है, वो मेरा फ़ोन अंदर भूल गई थी मैं, इसीलिए आ गई। तो जान कहता है, ठीक है मैं देखता हूँ। तो Sanem कहती है, अरे आपको नहीं मिलेगा, मेरा फ़ोन है, वो मुझसे फ्रेंडली है, वो मुझे ही मिलेगा, इसलिए मैं अंदर आ जाती हूँ। ऐसा कहकर Sanem पूरा घर छान मारती है और जान जैसे ही पीछे मुड़ता है वो चेयर पर अपना फ़ोन रख देती है और फिर कहती है, अरे मिल गया फ़ोन, अब मैं चलती हूँ, लेकिन मैं तो मिस डेरन को गुड नाइट तक नहीं बोल पाई। मिस डेरन गुड नाइट। तो जान कहता है, Sanem डेरन चली गई है। तो ये सुनकर Sanem बहुत ही खुश हो जाती है। फिर वो जेजे के साथ चली जाती है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो घर आकर सबसे पूछती है, आपने मेरी किसी फाइल के डॉक्यूमेंट्स को हाथ लगाया था क्या? तो सब उसे मना कर देते हैं। फिर वो सारा घर छान मारती है पर उसे कुछ नहीं मिलता है। तो वो सारी सच्चाई अयान को बताती है। तो अयान कहती है, अरे ऐसे कैसे फाइल गायब हो गई? हाँ, कहीं वो एमरे उस फाइल को तो नहीं लेकर चला गया? ये सुनते ही उस्मान को समझ जाता है कि एमरे आज लायला से मिलने क्यों आया था, शायद वो ही लायला के ज़रिए से फाइल ले गया होगा। फिर सीन जान पर शिफ्ट होता है। वो किचन में जाता है तो उसे वह Sanem की रखी हुई बुक दिखती है। तो जान उस बुक को सारी रात पढ़ता है। फिर सुबह हो जाती है और ओस्मान Sanem से कहता है, क्या तुमने उन डॉक्यूमेंट्स के बारे में लायला से पूछा? तो Sanem कहती है, हाँ पूछा, पर उसे कुछ पता नहीं है। इतने में ही वहाँ लायला आ जाती है और Sanem को लेकर चली जाती है। फिर सीन ऑफिस में शिफ्ट होता है, जहाँ जान जल्दी आ जाता है और डेरन भी। तो इसी बहाने से डेरन जान के लिए चाय लेकर जाती है, लेकिन जान चाय पीने से इनकार कर देता है। तो अब आगे क्या होगा? क्या Sanem ये सच्चाई जान पाएगी कि उसी की बहन लायला ने वो डॉक्यूमेंट्स चुराए हैं? तो अब आगे क्या होगा जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल deewane hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।